तो भाइयों इंस्टाग्राम पर एक न्यू ऑप्शन ऐड किया गया है, वो ऑप्शन कौन सा है? तो सिंपली जैसे ही मैं यहाँ पर प्लस के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर स्टोरी के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं एक फ़ोटो सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो भाइयों फ़ोटो सिलेक्ट करने के बाद सिंपली यहाँ पर जो ये ऑप्शन है स्टिकर, मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद सिंपली यहाँ पर वो ऑप्शन देखने को मिलता है जिस पर लिखा हुआ है शेड्यूल्ड। तो आखिरकार इसका मतलब क्या है? तो जैसे ही मैंने यहाँ पर शेड्यूल्ड के ऑप्शन पर क्लिक किया तो यहाँ पर लिखा हुआ है you have no upcoming events. तो भाइयों इसका मतलब क्या है और आप इस ऑप्शन का यूज कैसे करोगे, आज की इस वीडियो में हम आपको बिल्कुल डिटेल से बताने वाले हैं। तो चलिए बिना कुछ देरी किए हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट और आपको बता देते हैं। तो भाइयों सिंपली सबसे पहले नंबर पर इस ऑप्शन का यूज क्या है, आपको इंस्टाग्राम ओपन करके मतलब कि स्टोरी के ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड यहाँ से कोई भी एक फ़ोटो सिलेक्ट कर लेनी है। सिलेक्ट करने के बाद सिंपली यहाँ पर जैसे कि मैं स्टिकर के ऑप्शन पर क्लिक किया तो यहाँ पर जो ऑप्शन मिलता है शेड्यूल्ड, तो यदि आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आएगा you have no upcoming events. तो भाइयों इसका मतलब यह है सिंपली सबसे पहले मतलब कि ये इवेंट्स के लिए ऑप्शन है। जैसे कि सबसे पहले मैं यहाँ पर एक पोस्ट पोस्ट करता हूँ तो सिंपली मैं यहाँ पर सबसे पहले एक ऑप्शन मिलता है प्लस, मैं इस पर क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पर इस पोस्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। तो इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप जैसे कि कोई इवेंट या फिर लाइव होना चाहते हो तो सिंपली यहाँ पर मैं जैसे कि एक फ़ोटो सिलेक्ट करता हूँ एंड यहाँ पर एरो के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ एंड फिर से एरो। अब यहाँ पर एक क्या हमें ऑप्शन देखने को मिलता है ऐड रिमाइंडर। तो सिंपली जैसे ही आप इस पर क्लिक करते होंगे तो यहाँ पर आपको इवेंट का नाम डालना होता है। जैसे कि आप शाम को या फिर सुबह लाइव होने वाले हो तो सिंपली यहाँ पर लाइव आपको लिखना है। तो लाइव लिखने के बाद अब यहाँ पर मतलब कि वो टाइम आपको डालना है कि किस टाइम पर आप लाइव होगे या फिर किस टाइम पर आप वो इवेंट करोगे। तो सिंपली मैं यहाँ पर वो टाइम डाल देता हूँ। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर वो डेट भी डाल दिया हुआ है। तो सिंपली डेट डालने के बाद आपको डन के ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड एंड डेट यहाँ पर ऑप्शनल है, तो आप इसको छोड़ भी सकते हो, आपकी मर्जी। उसके बाद जैसे ही आप राइट के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर उसका नाम आ जाएगा, मतलब कि आप कौन सा इवेंट करने वाले हो। यहाँ पर लिखा हुआ है लाइव। अब सिंपली मैं यहाँ पर इसको पोस्ट कर देता हूँ। तो पोस्ट करने के बाद अब यहाँ पर अभी आपको दिखाई देगा कि मतलब कि अब जब ये पोस्ट किसी के सामने भी जाएगी, मतलब कि आपके जो फॉलोअर होंगे तो उनके सामने यहाँ पर ये नोटिफिकेशन आ जाएगी। तो सिंपली मतलब कि उस वाले ऑप्शन को यूज करके यहाँ पर वो लोग रिमाइंडर कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको बताने वाला था कि वो Schedule Option क्या है। तो मैं यहाँ पर फिर से अब प्लस के ऑप्शन पर क्लिक कर सकता हूँ एंड यहाँ पर जो स्टोरी का ऑप्शन दिया गया है मैं इस पर फिर से क्लिक कर लेता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद मैं यहाँ से मतलब कि अब कोई भी एक फ़ोटो सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो फ़ोटो सिलेक्ट करने के बाद जैसे कि मैंने यहाँ पर इस वाले फ़ोटो को सिलेक्ट किया एंड यहाँ पर अब स्टिकर के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर अब शेड्यूल्ड के ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। तो अब जैसे ही मैंने क्लिक किया तो सिंपली वहाँ पर जो मैंने पोस्ट डाली हुई थी तो सिंपली वो वाली पोस्ट यहाँ पर आ चुकी है। अब आप इस पोस्ट को जैसे कि अब मैं यहाँ पर इसको जैसे कि लगा दिया यहाँ पर, मतलब कि अब इस जब आप स्टोरी को लगाओगे तो जैसे किसी को नहीं पता है उसके सामने वो पोस्ट नहीं गई, तो आप यहाँ पर स्टोरी के माध्यम से भी बता सकते हो कि हाँ मैं लाइव आने वाला हूँ, और वो लोग यहाँ पर रिमाइंड मी पर क्लिक करके मतलब कि नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं, और जैसे ही आप लाइव जाओगे तो यहाँ पर उन लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो भाइयों इसका मतलब ये होता है, मैंने आपको बिल्कुल डिटेल से गाइड कर दिया कि यदि आप कोई इवेंट करने वाले हो तो उसको आप यहाँ पर पोस्ट कर सकते हो स्टोरी के माध्यम से। तो भाइयों यदि आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो यार तब तक के लिए बाय।